जानिए क्यों फलदायी है राधा अष्टमी। स्कंद पुराण के अनुसार भगवान श्री कृष्ण की कुल सोलह हजार गोपियां थीं, जिनमें देवी श्री राधा भगवान श्री कृष्ण की सर्वाधिक प्रमुख और प्रिय थी। राधा अष्टमी को उपवास करने और राधा नाम लेने से सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है। कहा जाता है कि ऐसा करने से भगवान श्री कृष्ण के बैकुंठ में निवास मिलता है। यही नहीं, राधा नाम इतना महान है कि केवल दो बार राधे राधे कहना एक सौ आठ जप की माला करने के समान है। श्री राधा कृष्ण का प्रेम संबंध इतना विचित्र है कि जब आप radha rani की भक्ति करेंगे तो कृष्ण आपसे बेहद प्रसन्न होंगे और जब आप कृष्ण की भक्ति करेंगे तो radha rani अपनी कृपा आप पर बरसाएंगी। radha rani स्वयं बहुत बड़ी कृष्ण भक्त थी, इसलिए वे आपको कभी निराश नहीं होने देंगी, आपकी निस्वार्थ भक्ति का अवश्य मान रखेंगी। राधा अष्टमी का महत्व। पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान श्री कृष्ण और radha rani एक दूसरे से बहुत अधिक प्रेम करते थे। इनके प्रेम का साक्षी सारा ब्रह्मांड है। यही कारण है कि radha rani के बिना कृष्ण जी की पूजा अधूरी मानी जाती है। मान्यता है कि जो लोग कृष्ण जन्माष्टमी का व्रत रखते हैं, उन्हें radha rani के जन्मोत्सव पर भी व्रत अवश्य रखना चाहिए। राधा अष्टमी के व्रत के बिना कृष्ण जन्माष्टमी के व्रत का पूरा पुण्य प्राप्त नहीं होता है। राधा अष्टमी के दिन श्री सर्वेश्वरी radha rani और सर्वेश्वर श्री कृष्ण दोनों की पूजा की जाती है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन व्रत और पूजन करने वालों को सभी सुखों की प्राप्ति होती है। इसके अलावा राधा अष्टमी के दिन व्रत रखने व श्री radha rani की आराधना से वैवाहिक जीवन में संपन्नता और प्रेम सदैव बना रहता है। वहीं महिलाएं घर में सुख शांति और खुशहाली के लिए श्री राधा अष्टमी का व्रत रखती हैं। कहा जाता है कि राधा नाम के जाप से भगवान श्री कृष्ण भी जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। राधा अष्टमी के दिन व्रत रखने और radha rani के साथ कृष्ण जी की पूजा करने से घर में धनधान्य के भंडार भरे रहते हैं। साथ ही भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। radha rani जन्म कथा। radha rani श्री कृष्ण के साथ गोलोक में निवास करती थी। एक बार देवी राधा गोलोक में नहीं थी। उस समय श्री कृष्ण अपनी एक सखी विराजा के साथ गोलोक में विहार कर रहे थे। राधा जी यह सुनकर क्रोधित हो गई और तुरंत श्री कृष्ण के पास जा पहुंची और उन्हें भला बुरा कहने लगी।
यह देखकर कान्हा के मित्र श्रीदामा को बुरा लगा और उन्होंने radha को पृथ्वी पर जन्म लेने का श्राप दे दिया। radha को इस तरह क्रोधित देखकर विराजा वहां से नदी रूप में चली गई। इस श्राप के बाद radha ने श्रीदामा को राक्षस कुल में जन्म लेने का श्राप दे दिया। देवी radha के श्राप के कारण ही श्रीदामा ने शंखचूड़ राक्षस के रूप में जन्म लिया। वही राक्षस जो भगवान विष्णु का अनन्य भक्त बना और देवी radha ने वृषभानु जी की पुत्री के रूप में पृथ्वी पर जन्म लिया। लेकिन radha वृषभानु जी की पत्नी देवी कीर्ति के गर्भ से नहीं जन्मी थी। जब श्रीदामा और radha ने एक दूसरे को श्राप दिया तब श्री कृष्ण ने radha से कहा कि आपको पृथ्वी पर देवी कीर्ति और वृषभानु जी की पुत्री के रूप में रहना है। वहां आपका विवाह रायाण नामक एक वैश्य से होगा। रायाण मेरा ही अंशावतार होगा और पृथ्वी पर भी आप मेरी प्रिया बनकर रहेंगी। उस रूप में हमें बिछड़ने का दर्द सहना होगा। अब आप पृथ्वी पर जन्म लेने की तैयारी करें। सांसारिक दृष्टि में देवी कीर्ति गर्भवती हुई और उन्हें प्रसव भी हुआ, लेकिन देवी कीर्ति के गर्भ में योगमाया की प्रेरणा से वायु का प्रवेश हुआ और उन्होंने वायु को ही जन्म दिया। जब वह प्रसव पीड़ा से गुजर रही थी, उसी समय वहां देवी radha कन्या के रूप में प्रकट हो गई। कृष्ण प्रिया radha rani के प्राकट्य दिवस पर व्रत रखने से भगवान कृष्ण भी प्रसन्न होते हैं और मनोवांछित फल प्रदान करते हैं। radha नाम संसार के सभी दुखों को हरने वाला है। मान्यता के अनुसार इस व्रत को करने से धन की कमी नहीं होती और घर में बरकत बनी रहती है। radha rani जन्म से जुड़ी महत्वपूर्ण कथा। radha rani के जन्म से जुड़ी एक पौराणिक कथा के अनुसार एक दिन वृषभानु जी को एक तालाब में कमल फूल के बीच एक नन्ही कन्या लेटी हुई मिली। वो उस छोटी बच्ची को वहां अकेले नहीं छोड़ना चाहते थे, इसलिए उसे लेकर अपने घर आ गए। radha जी को वो घर तो ले आए, लेकिन वो आंखें नहीं खोल रही थी। माना जाता है radha जी जन्म के बाद सबसे पहले कृष्ण जी को देखना चाहती थी, इसलिए दूसरों के लाख कोशिशों के बावजूद भी उन्होंने तब तक आंखें नहीं खोली जब तक बाल्यावस्था में उनकी मुलाकात कृष्ण जी से नहीं हुई। कहते हैं कि कृष्ण जी को जब radha rani ने पहली बार देखा तभी उन्होंने अपनी आंखें खोली। बता दें कि पद्मपुराण के अनुसार एक बार वृषभानु जी, जिन्हें radha rani के पिता के रूप में लोग जानते हैं, यज्ञ के लिए भूमि साफ कर रहे थे। उसी दौरान धरती की कोख से radha rani उन्हें बच्ची के रूप में प्राप्त हुई।
कहते हैं कि जिस प्रकार से द्वापर युग में भगवान विष्णु ने कृष्ण अवतार लिया था, उसी प्रकार लक्ष्मी माता ने radha rani के रूप में जन्म लिया था। radha कृष्ण की प्रेम कहानी से हम सभी वाकिफ हैं। जहां एक तरफ कृष्ण को शरीर तो दूसरी तरफ radha जी को उनकी आत्मा माना जाता था। कहते हैं कि radha जी जिस दिन वृषभानु जी को मिली थी वो अष्टमी तिथि थी, इसलिए इस दिन को राधा अष्टमी के रूप में मनाया जाने लगा। आज के दिन radha rani के साथ ही कृष्ण जी की पूजा अर्चना का भी विशेष महत्व है। radha ashtami vrat vidhi. राधा अष्टमी के दिन मुख्य रूप से सबसे पहले सुबह स्नान के बाद पूजा स्थल की सफाई कर वहां radha कृष्ण की मूर्ति स्थापित करें। पूजा स्थल पर एक छोटे मंडप का निर्माण करें और उसके मध्य भाग में कलश स्थापित करें। इसके बाद कलश के ऊपर एक तांबे की तस्तरी रखें। अब इस पात्र के ऊपर सबसे पहले radha rani की मूर्ति स्थापित करें। अगर संभव हो तो radha जी की सोने या चांदी से सुसज्जित मूर्ति ही स्थापित करें। राधा अष्टमी का महत्व। radha कृष्ण को अगर हम एक दूसरे के पूरक कहें तो गलत नहीं होगा, क्योंकि जब जब भगवान कृष्ण का नाम आता है तब तब radha जी का जिक्र भी अवश्य किया जाता है। radha कृष्ण का नाम हमेशा एक साथ आता है और राधा अष्टमी का त्योहार भगवान कृष्ण की प्रिय radha जी के जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है। मान्यता है कि भाद्रपद शुक्ल की अष्टमी को radha rani का जन्म हुआ था। कृष्ण जन्माष्टमी की तरह ही राधा अष्टमी का पर्व भी पूरे धूमधाम से देश भर में मनाया जाता है, लेकिन इसकी सबसे ज्यादा रौनक radha rani की नगरी बरसाने में देखने को मिलती है। राधा अष्टमी का धार्मिक महत्व। राधा अष्टमी के इस पावन अवसर पर श्री कृष्ण और radha जी की पूजा की जाती है। साथ ही भक्तजन मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए व्रत उपवास रखते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन भक्त द्वारा सच्चे दिल से radha rani की पूजा और उपासना करने से सकल मनोरथ पूर्ण हो जाते हैं। साधक को दीर्घायु की प्राप्ति होती है और सौभाग्य एवं आय में अपार वृद्धि होती है। धर्म ग्रंथों में वर्णित है कि भगवान श्री कृष्ण की भक्ति radha rani की पूजा के बिना अधूरी रहती है। कहा जाता है कि राधे राधे मंत्र का निरंतर जाप करने से भक्त को भगवान कृष्ण का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। इनकी कृपा दृष्टि से जातक को सुदामा समान बैकुंठ लोक की प्राप्ति होती है। इसके अलावा जन्माष्टमी के समान ही राधा अष्टमी का भी अपना विशेष महत्व है।
इस दिन व्रत करने से भक्त को सभी पापों से मुक्ति मिलती है। विवाहित महिलाएं भी राधा अष्टमी का व्रत सुख, संतान और अखंड सौभाग्य का आशीर्वाद पाने के लिए व्रत करती है। राधा अष्टमी की पूजा विधि। राधा अष्टमी के अवसर पर सुबह सवेरे उठकर स्नानादि करके निवृत्त हो जाएं। इस दिन राधा जी और भगवान कृष्ण की पूजा करें। भक्त को राधा अष्टमी पर पूरे दिन व्रत करना चाहिए और सिर्फ एक समय फलाहार करना चाहिए। इसके पश्चात राधा कृष्ण जी की प्रतिमा को पंचामृत, दूध, दही, शहद, घी और गंगा जल से स्नान कराएं और फिर मूर्ति का श्रृंगार करें। श्रृंगार करने के बाद radha rani और कृष्ण जी को भोग लगाएं तथा उन्हें धूप, दीप, फूल आदि अर्पित करें। राधा अष्टमी पर पूजन के लिए पांच रंग के चूर्ण से मंडप का निर्माण करें और इस मंडप के भीतर षोडश दल के आकार का कमल यंत्र बनाएं। अब इस कमल के बीचों बीच सुंदर आसन पर श्री राधा कृष्ण की युगल मूर्ति को पश्चिम की तरफ मुख करके स्थापित करें। अब दोनों हाथ जोड़कर प्रार्थना करें और श्रद्धा भाव से श्री राधा कृष्ण की पूजा तथा आरती करें। आइए अब नजर डालते हैं राधा अष्टमी पर किए जाने वाले उन सरल उपायों पर जो आपके प्रेम जीवन की तमाम समस्याओं को दूर करने की क्षमता रखते हैं। प्रेम जीवन में खुशहाली के लिए राधा अष्टमी पर जरूर करें ये उपाय। मनचाहे प्रेम पाने के लिए राधा अष्टमी के शुभ दिन भोजपत्र ले और उस पर चंदन से अपने प्रेमी प्रेमिका का नाम लिखें। इसके बाद इसे राधा कृष्ण के मंदिर में चढ़ा दें। साथ ही कृष्ण जी और radha rani से अपने मनचाहे प्रेम को पाने के लिए सच्चे हृदय से प्रार्थना करें। जीवन साथी की तलाश के लिए यदि आपको अपना जीवन साथी सुंदर और आकर्षक चाहिए तो राधा अष्टमी के पर्व के शुभ अवसर पर राधा कृष्ण के मंदिर में हल्दी, चंदन और कुमकुम आदि चढ़ाएं। इस उपाय को करने से आपको शीघ्र ही एक सुंदर और योग्य जीवन साथी की प्राप्ति होगी। सुख शांति से पूर्ण प्रेम जीवन के लिए जिन जातकों का प्रेम जीवन कलह और विवादों से भरा हुआ है या फिर जिन्हें अपने प्रेम जीवन में सफलता की प्राप्ति नहीं हो रही है, तो उन्हें इस दिन एक सफेद कपड़े में पांच केले बांधकर राधा कृष्ण के मंदिर में चढ़ाने चाहिए। ऐसा करने से आपके प्रेम जीवन में चल रही तमाम समस्याएं समाप्त हो जाएंगी।
शांतिपूर्ण वैवाहिक जीवन के लिए यदि आपके वैवाहिक जीवन में सुख शांति की कमी है तो राधा अष्टमी के दिन राधा कृष्ण के मंदिर में जाएं और वहां कपूर चढ़ाएं। मंदिर में कपूर को चढ़ाने के बाद घर वापस लेकर आएं और उसे अपने बेडरूम में जलाएं। यह उपाय आपके वैवाहिक जीवन से सभी प्रकार की परेशानियों को दूर करेगा। दाम्पत्य जीवन में प्रेम में वृद्धि के लिए राधा अष्टमी के दिन राधा कृष्ण के मंदिर में इत्र चढ़ाएं और फिर उस इत्र को वापस घर लेकर आएं। अब इस इत्र को रोज लगाएं। इस उपाय को करने से आपके वैवाहिक जीवन में प्रेम में बढ़ोतरी होगी। प्रेम विवाह के लिए जो जातक किसी से प्रेम करते हैं और उनसे ही विवाह करना चाहते हैं, लेकिन इसके लिए घर वाले मान नहीं रहे हैं, तो राधा अष्टमी पर लड़का और लड़की दोनों राधा कृष्ण के मंदिर में जाएं और उन्हें पीले फूल, पीली मिठाई और पीले वस्त्र अर्पित करें। इसके बाद उनकी कपूर से आरती करें। साथ ही राधा जी और श्री कृष्ण से अपनी शादी के लिए प्रार्थना करें।